हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है कि आप लोगों की तैयारी बढ़िया चल रही होगी। तो समय बहुत कम बचा है और बहुत सारा हमें रिवीजन करना है। तो 10 मिनट का समय आपके पास और इन 10 मिनट में आपको टॉप इक्यावन क्वेश्चंस के हैं वो आंसर देने हैं। तो जो भी स्कोर रहे कमेंट करके बता देना। और इससे पहले 50 टेस्ट हो गए हैं टोटल हमारे, ये नहीं देखे हैं तो प्ले लिस्ट में जाके देख लेना और पीडीएफ उन सभी की आपको मिल ही जाएगी। तो ये इक्यावन नंबर है। तो सबसे पहले तो फटाफट लाइक कर दो सारे के सारे और पीडीएफ ले लेना टेलीग्राम चैनल से अगर नहीं ली है पुराने वाली तो। तो चलिए आज का टारगेट रखते हैं कि 40 क्वेश्चन इक्यावन में से और कितने सही कर सकते हैं कमेंट करके बता देना। पहला हमारा है कि इनमें से भीलवाड़ा जिले का मुख्य बांध बता दीजिए कि कौन सा बांध भीलवाड़ा में है। तो मेजा बांध जो कि कोठारी नदी पे बना हुआ है भीलवाड़ा में, एक आपका सही है। और क्वेश्चन नंबर दो कि बीकानेर जिले के किस तीर्थ स्थल पर सिख धर्म के संस्थापक गुरु नानक जी पधारे थे? गुरु नानक जी आए थे कोलायत में, ठीक है, जहां पर कपिल मुनि का आश्रम बना हुआ है, कोलायत जी का मेला भी बढ़ता है और कोलायत झील भी है। अगला कि मेवाड़ के महाराणा संग्राम सिंह की समाधि यानी राणा सांगा की समाधि कहां पर बनी हुई है? मांडलगढ़ में। मांडलगढ़ है भीलवाड़ा जिले में, सी आपका सही। और ज्वार बुर्ज जो है वो कहाँ पे बना हुआ है? ज्वार बुर्ज, फतेह बुर्ज, लक्ष्मण जी का मंदिर, ये सारे भीलवाड़ा के, सॉरी लोहागढ़ के दुर्ग में यानी भरतपुर के किले में है, जिसका निर्माण करवाया गया था 1733 में सूरजमल जाट ने। मिट्टी का बना किला जिसे हम कहते हैं। जल महलों की नगरी किसे कहते हैं? जल महलों की नगरी कहा जाता है डीग भरतपुर को। और याद रखेंगे जल महल सिर्फ यहीं पर नहीं है, जल महल राजस्थान में दो जगह पर है। एक तो जल महल डीग में है और एक जल महल है राजस्थान में जयपुर में, लेकिन जल महलों की नगरी डीग कहलाती है। लाखोटिया चौक की हवेली राजस्थान में कहाँ पर है भी? तो ये बीकानेर में बनी हुई है। और मातृकुंडिया तीर्थ स्थल किस नदी के पास में है? मातृकुंडिया जो है चंद्रभागा नदी के पास में। मातृकुंडिया चित्तौड़गढ़ में आता है, जिसे मेवाड़ का हरिद्वार भी कहा जाता है। एक ही आंदोलन की शुरुआत यहीं से हुई थी। और नगर सागर कुंड जो है वो कौन से जिले में है? तो बूंदी जिले में है। अगला कि चित्तौड़गढ़ का वह स्थान जहाँ लकड़ी के खिलौने और कठपुतली बनाने के लिए प्रसिद्ध है, तो ये बस्सी गांव है चित्तौड़गढ़ का, एक आपका सही। और चूरू का ताल छापर वन्य जीव अभ्यारण्य क्यों प्रसिद्ध है भी? तो ये तो काले हिरणों के लिए प्रसिद्ध है ये, और कुर्जा पक्षी के लिए भी प्रसिद्ध है, तो राइट आंसर आपका डी है। वेंकटेश्वर तिरुपति बालाजी का एकमात्र मंदिर राजस्थान में कहाँ पर है? और ये सुजानगढ़ में बना हुआ है, एक आपका सही है। अगला है कि छह खंभों की बंजारों की छतरी कहाँ पर है? बंजारों की छतरी जो छह खंभों की बनी हुई है ये कहाँ पर है? ये दौसा में है, एक आपका सही। चलिए गोरा बादल का महल बता दीजिए। गोरा बादल रतन सिंह के टाइम के, पद्मिनी के चाचा भतीजे, और इनका जो महल बना हुआ है वो कहाँ? चित्तौड़गढ़ के दुर्ग में है, वहीं पर छतरी भी है, तो राइट आंसर आपका एक नंबर। देश का पहला मंदिर जहां पर हनुमान जी की दाढ़ी मूछ युक्त मंदिर है और माथे पर तिलक है, दाढ़ी मूछ वाले हनुमान जी का मंदिर एक ही है, सालासर बालाजी जो कि चूरू में है, बी आपका सही। बीकाजी का स्मारक कहाँ पर है? बीकाजी का स्मारक है चूरू में, और एक नागाजी बागाजी जाट है, ठीक है, जिन्होंने भवाई नृत्य की शुरुआत की थी वो अलग है।
बाणगंगा, मोरेल और सनवान ये किस जिले की मुख्य नदियां हैं? बाणगंगा आप जानते हैं जयपुर से है, ठीक है, बाणगंगा जयपुर से, जयपुर ऑप्शन में नहीं है तो ये दौसा में आ जाएगा, दौसा में भी बहती है ये, तो राइट आंसर आपका एक नंबर सही है। अगला है कि तालाब शाही झील राजस्थान में कहाँ पर है? तालाब शाही है धौलपुर में, रेड डायमंड में, सी आपका सही। और आदिवासियों का मुक्ति धाम किसे कहते हैं? आदिवासियों का मुक्ति धाम कहा जाता है बनेश्वर को, बनेश्वर डूंगरपुर में, ठीक है। वागड़ का कुंभ कह दीजिए, आदिवासियों का कुंभ कह दीजिए, भीलों का कुंभ भी कह देते हैं, आदिवासियों का कुंभ है। और अगला है कि संत मावजी का मंदिर कहाँ पर है? संत मावजी का मंदिर है वो सावला गांव में बना हुआ है। आप कमेंट करके बताओ सावला गांव कहाँ पर है? डूंगरपुर में है, बांसवाड़ा में है, प्रतापगढ़ में है, चित्तौड़ में है, कहाँ पर है कमेंट कर देना। और जयपुर के बनारस के नाम से किसे जाना जाता है? जयपुर का बनारस कहते हैं गलताजी को, गलताजी जिसे मंकी वैली भी कहते हैं, उत्तर तोताद्री भी कहते हैं। और ताड़केश्वर जी का मंदिर जो कि जयपुर में है, इसका निर्माण किसने करवाया था? दीवान विद्याधर भट्टाचार्य जी ने। और जैसलमेर दुर्ग जिसे सोनार किला कहते हैं, ये त्रिकोणाकार है, त्रिकूट पहाड़ी पर स्थित है। और कहाँ पे बता सकते किस प्रकार की पहाड़ी पर है? जैसलमेर सोनार का किला त्रिकोणाकार त्रिकूट पहाड़ी पर स्थापित है, तो गोड़ाहारे, ठीक है, तो राइट आंसर आपका एक नंबर हो जाएगा। थार मरुस्थल का प्रवेश द्वार है वो किस शहर को कहते हैं? थार मरुस्थल का प्रवेश द्वार जोधपुर को, डी आपका सही। राजस्थान का कानपुर या शैक्षिक नगरी जो है वो किस शहर को कहा जाता है? तो कोटा को कहते हैं राजस्थान का कानपुर। आप बताओ राजस्थान का नागपुर किसे कहते हैं जो संतरा उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? मंडरायल का किला राजस्थान में कहाँ पे बना अभी? ये करौली में, सी आपका सही। और अगला है कि जोधपुर जिले के ओसिया नामक स्थान पर किसके अवशेष मिले हैं? तो हिंदू जैन मंदिरों के अवशेष हैं। हालांकि वहाँ पे मंदिर है, सत्य माता का मंदिर है, महावीर जी का मंदिर है, ठीक है, सूर्य मंदिर है। ओसिया जिसे राजस्थान का भुवनेश्वर कहा जाता है, पहले इसका नाम हुआ करता था उपकेशपट्टनम। और कबीर शाह का मकबरा और शाही कुंड किस जिले में आते हैं? तो ये करौली में है, कबीर शाह का मकबरा और शाही कुंड दोनों ही, सी आपका सही। जंगल प्रदेश यानी जंगल प्रदेश है, जंगल प्रदेश की राजधानी नागौर को प्राचीन काल में क्या कहा जाता था? तो जंगल प्रदेश की राजधानी हुआ करती थी अहिछत्रपुर, और अहिछत्रपुर तो नागौर को ही कहा जाता है। गिगोली का मैदान जहां पर जोधपुर और जयपुर के बीच में युद्ध हुआ था, ठीक है, ये कहां पर है? ये परबतसर में। गिगोली का युद्ध कृष्णा कुमारी को लेकर जोधपुर के मानसिंह और जयपुर के जगत सिंह के बीच में युद्ध हुआ था अठारह सौ सात आठ में, याद होगा आपको, बी आपका सही। और इनमें से कौन सा स्थान प्रतापगढ़ के देवलिया में स्थित है? देवलिया प्रतापगढ़ में कौन सा स्थान स्थित है? तो ये ठीक है, तो देवलिया वाला जगह जो है प्रतापगढ़ में सोनेलाव का तालाब भी है, दलपत निवास महल भी है और युगल किशोर का विष्णु मंदिर भी है, तीनों ही वहीं पर है, तो डी आपका सही। और दिवेर जो कि राजसमंद में है, इसे मेवाड़ का मेराथन किसने कहा था? कर्नल जेम्स टोड ने पंद्रह सौ बयासी में जो युद्ध हुआ था। और राजस्थान के माउंट आबू में स्थित दिलवाड़ा के मंदिर किसके लिए प्रसिद्ध? दिलवाड़ा के जैन मंदिर हैं जो अपनी अद्भुत नक्काशी के लिए प्रसिद्ध हैं। और रेशमा महल कहाँ पर बना हुआ है? रेशमा महल सीकर जिले में, एक आपका सही।
और अगला क्वेश्चन आपका है कि माउंट आबू में जो करोड़ी ध्वज का मंदिर है ये किसका मंदिर है? पहली बात तो ये सूर्य मंदिर है। दूसरा याद रखिए करोड़ी करोड़ी ध्वज मंदिर है कहाँ पर? माउंट आबू सिरोही में, तो सी आपका सही। और सोजत की टकसाल के सिक्के क्या कहलाते थे? सोजत की टकसाल में ललूलिया सिक्के बनते थे, याद रखेंगे, डी आपका सही। और अगला है कि राजस्थान में सिंधु घाटी सभ्यता के प्रमुख स्थल किस जिले में है? सिंधु घाटी सभ्यता के अवशेष हैं कालीबंगा, पीलीबंगा, रंगमहल, तो ये कहाँ पर है? हनुमानगढ़ जिले में, बी आपका सही। और राजस्थान में जाम्भोजी के द्वारा प्रतिपादित उनतीस नियमों का पालन करने वाले अनुयायी क्या कहलाते हैं? तो बिश्नोई कहलाते हैं, जो उनतीस नियमों का पालन करते हैं, जाम्भोजी जिन्हें पर्यावरण वैज्ञानिक कहते हैं। जोधपुर राज परिवार की कुलदेवी कौन सी है? नागणेची माता है, नागणेची माता, बी आपका सही। और राजस्थान में अग्नि नृत्य का संबंध है किस संप्रदाय से? अग्नि नृत्य कतरियासर बीकानेर, कतरियासर बीकानेर जो कि जसनाती संप्रदाय से संबंधित है, तो बी आपका सही। और वेदों की ओर लोटो नारा किसने दिया था? स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने, बी आपका सही। अगला है कि राजस्थान में रामचरण जी महाराज का पूर्व नाम क्या, नहीं रियल वाला नाम था रामकिशन सिंह, और उन्होंने राम स्नेही संप्रदाय की स्थापना की थी, राम स्नेही संप्रदाय, और जिसकी मुख्य पीठ है शाहपुरा भीलवाड़ा में। राजस्थान में नीलकंठ महादेव जी का मंदिर कहाँ पर है? तो ये भैंसरोडगढ़ में बना हुआ है, ठीक है। और अगला क्वेश्चन है कि राजस्थान भीलों का कुंभ मेला बता दीजिए। भीलों का कुंभ, आदिवासियों का कुंभ जो है ये कौन सा कहलाता है? बनेश्वर का शिवालय कहलाता है। उस नीलकंठ महादेव के मंदिर को लेकर कंफ्यूज मत हो जाना, अलवर में भी है, ठीक है, तो इसको लेकर कहीं आप कंफ्यूज, अलवर में भी है, तो बी भी याद रख लीजिए इसको। चलिए अगला क्वेश्चन है कि राजस्थान में परबतसर नागौर का पशु मेला किसकी याद में बढ़ता है? परबतसर नागौर में वीर तेजाजी पशु मेला बढ़ता है, वीर तेजाजी पशु मेला जहां पर नागौरी नस्ल का क्रय विक्रय होता है। अगला है कि राजस्थान में सास बहू का मंदिर कहाँ पर है? भी सास बहू का मंदिर है नागदा में, नागदा उदयपुर में, जिसे सहस्त्र बहू का मंदिर भी कह देते हैं। और राजस्थान में सचिया माता का प्राचीन सूर्य मंदिर बता दीजिए। सचिया माता का मंदिर है ओसिया में, ओसिया है जोधपुर में, इसे वर्तमान में कहते हैं राजस्थान का भुवनेश्वर, और पहले कहलाता था उपकेशपट्टनम, ठीक है। वत्सराज के टाइम पर ये मंदिर बने थे, वत्सराज जो प्रतिहार वंश के शासक हुए हैं। अगला है कि राजस्थान में कृषि के लिए सर्वाधिक उपयुक्त मिट्टी कौन सी है? सबसे ज़्यादा उपजाऊ मिट्टी जो कि कछारी मिट्टी है, पूर्वी मैदानी भूभाग में, तीन आपका सही। अगला है कि राजस्थान में बेकार भूमि का सर्वाधिक क्षेत्र जो है वो किस जिले में? बेकार भूमि का सर्वाधिक एरिया है वो जैसलमेर में है, तो तीन आपका सही। राजस्थान राज्य में मिट्टी अपरदन को सर्वाधिक प्रोत्साहित करने वाली नदी कौन सी है? यानी किस नदी से सर्वाधिक अवनाली का अपरदन होता है? ठीक है, अवनाली का अपरदन सबसे ज़्यादा किससे होता है? चंबल नदी से होता है, तो तीन आपका सही। अगला एक राजस्थान राज्य में कपास की फसल के लिए सबसे उपयुक्त मिट्टी कौन सी है? तो कपास की फसल के लिए सबसे उपयुक्त मिट्टी आती है काली मिट्टी, ठीक है, काली मिट्टी। और राजस्थान में कपास का उत्पादन ज़्यादा जो है वो गंगानगर, हनुमान गंगानगर वाले क्षेत्र में भी होता है और बूंदी वाले क्षेत्र में भी है, याद रखेंगे।
और राजस्थान राज्य में चंबल और माही बेसिन में पाई जाने वाली मिट्टी किस प्रकार की है? ठीक है, चंबल और माही बेसिन में किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? तो काली मिट्टी पाई जाती है। ठीक है, तो राइट आंसर हो जाएगा तीन नंबर आपका सही है। बनास बेसिन, भूरी मिट्टी बनास बेसिन में आती है। तो आपने इक्यावन में से कितने सही किए हैं कमेंट करके बताइए। और रात को डेली आठ बजे हम एक लाइव टेस्ट करते हैं टॉपिक वाइज, तो वो भी ज्वाइन कीजिए ताकि एग्जाम से पहले पहले अलग अलग टॉपिक आपका रिवीजन होता रहे। ये इंस्टाग्राम का लिंक है और ये टेलीग्राम का लिंक है, तो दोनों ही ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम पर आपको सारी पीडीएफ मिल जाएगी और इंस्टाग्राम पर कोई पूछना चाहते हैं, बताना चाहते हैं और नई नई अपडेट चाहिए तो ये फेसबुक पेज का लिंक है। हालांकि तीनों ही ज्वाइन कर लीजिए, एग्जाम से जुड़ी हुई जानकारी आपको डेली मिलती रहेगी। तो चलिए लाइक शेयर कर दीजिए, रात को आठ बजे मिलेंगे। और आज आठ बजे का हमारा टॉपिक है वो कंप्यूटर से रिलेटेड है कि कंप्यूटर के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो कवर करेंगे, तो वो भी ज्वाइन कीजिएगा। Thank you.